हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल trading turtles पर। मैं आशा करता हूं आप सभी अपने घर में सुखी होंगे एवं स्वस्थ होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले ये जान लेते हैं जो मार्केट में हमने मंडे के लिए लेवल्स मार्क किए थे उन्होंने किस तरीके से बिहेव किया और हमारा trading एक्शन आज किस तरीके से रहा। तो चलिए चलते हैं पाँच मिनट टाइम फ्रेम पर और देख लेते हैं कि आज हमें मार्केट ने किस टाइप के ट्रेड्स दिए। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं फाइव मिनट का चार्ट। तो इनिशियली जब मार्केट आज खुली तो मार्केट लगभग लगभग आज 1.8% के आसपास गैप डाउन खुली और 1.8% गैप डाउन खुलने के बाद इसने सीधा सीधा हमारे लोअर जोन यानी कि जो हमारा second level of profit booking था टुवर्ड शॉर्ट साइड, वहां पर आकर के स्ट्राइक किया। वहां पर आकर के स्ट्राइक करने के बाद कैंडल स्टिक पैटर्न्स जब हमें बाय साइड के बनते हुए दिखाई देने लगे तो वो इनिशिएटेड अ बाय ट्रेड। अब बाय ट्रेड इनिशिएट करने के दो रीजन थे। एक तो मार्केट अपना जोन से सपोर्ट ले रहा था और दूसरा रीजन ये था कि मार्केट अपना ऑलरेडी एटीआर कंज्यूम कर चुका था। तो जब भी कभी मार्केट गैप डाउन खुल के अपना एटीआर कंज्यूम कर लेता है, there are high chances of trend reversal for that day. Basically Nifty या Bank Nifty गैप फिलिंग करने की कोशिश करता है। तो उसी साइकोलॉजी को दिमाग में रखते हुए हमने अपना एक बाई ट्रेड इनिशिएट किया, but later on in market जब हमें मार्केट में बाय साइड की तरफ कोई भी पोटेंशियल मूव आता फर्स्ट हाफ तक नहीं दिखाई दिया, जिसका मतलब है 1:30 पीएम तक, तब हमने मार्केट से बाय ट्रेड में एग्जिट लेने की करी with a very small loss in Bank Nifty. अब उसके बाद हमारा एक्शन क्या रहना चाहिए था? सीधी सी बात हमें पता है, उसके बाद जब Bank Nifty ने हमारा जोन ब्रेक किया तो हमें डेफिनेटली एक शॉर्ट ट्रेड की साइड एंटर करना चाहिए था और हमारा जो प्रॉफिट बुकिंग लेवल था उस केस में वो था अराउंड 36600। तो 36600 तो हमें अचीव नहीं हुआ, फिर भी हम Bank Nifty में अपना एक छोटा नुकसान कवर करने के बाद रीजनेबली 3000 का प्रॉफिट बनाने में सक्सेसफुल रहे। तो ये तो थी आज की डे एक्टिविटी। अब कल हमें क्या करना चाहिए? अब एक सीधी सी बात, जब मार्केट इतने बड़े गैप्स बनाने लग जाए तो डेफिनेटली वो आपके लिए एक काइंड ऑफ अनप्रेडिक्टेबल मूव बनना शुरू हो जाता है, क्योंकि मार्केट में इन दिनों वॉलेटिलिटी बढ़ी हुई है, तो आपको intraday ट्रेड बहुत ध्यान से करना चाहिए। चलो देख लेते हैं कि हमारा कल का एक्शन क्या रहने वाला है। ऑब्वियस सी बात है, जिस तरीके से आज मार्केट गैप डाउन खुली है, अब हमें मार्केट में अपने जो अगले ट्रेड्स हैं वो शॉर्ट साइड प्लान करने चाहिए। The reason is कि ट्रेंड हमारा शॉर्ट साइड कन्वर्ट हो गया है।
Let us से अगर कल मार्केट खुलती है और इस लेवल से सपोर्ट लेकर के उठने की कोशिश करती है तो we should definitely plan a buy trade in Bank Nifty. Other than that अगर मार्केट इस लेवल को, जो कि एक लास्ट रेजिस्टेंस लेवल है हमारे ग्राफ में, अगर मैं इसको कॉन्टिन्यूस ग्राफ में भी देखने की कोशिश करूं तो दिस इज द पॉइंट जो हमारा लेटेस्ट लो है इन डेली ग्राफ। ओके, हाँ जी, तो ये वो पॉइंट है जहां पर Bank Nifty रेजिस्टेंस फेस कर सकता है और उसके बाद Bank Nifty can smoothly come up to this level in swing trading. Mind my words, I am saying swing trading. Okay, अब अगर वन डे में कल को Bank Nifty इस लेवल के नीचे क्लोज होता है तो डेफिनेट सी बात, बात है कि हमारा 200 डे मूविंग एवरेज, जो कि एक डेली का 200 डे मूविंग एवरेज है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज है। हमें इस मूविंग एवरेज का ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पर आके प्राइस का बिहेवियर क्या रहने वाला है। और फिर भी अगर इस लेवल को प्राइस कंफर्टेबली तोड़ के नीचे क्लोज होने की करता है तो definitely we should look towards a good short trade. And आजकल का जो मार्केट कॉन्फ़िगरेशन है, आजकल के मार्केट कॉन्फ़िगरेशन में अगर आप अपने प्रीवियस डे के ऑर्डर्स होल्ड करके चले तो you will definitely get good benefits. The reason is कि जो ये गैप है this comes in your favour. तो अभी हाल फिलहाल कुछ दिन आप Bank Nifty में अपनी intraday trading एक्टिविटी को थोड़ा ध्यान से परफॉर्म कीजिए और डेफिनेटली आप swing में कोई भी आउट ऑफ द मनी का ऑप्शन लेवल जो कि बेसिकली पुट रहना चाहिए आपका, उसको आप बाय करके चल सकते हैं। That will make you good profits in coming future अगर Bank Nifty का मूव डाउन साइड बना रहता है। तो अब अपने लेवल्स एक बार 5 मिनट में जाकर के मार्क कर लेते हैं। हमारा कल का एक्शन पॉइंट क्या रहना चाहिए, डेफिनेट सी बात है हमारा कल का एक्शन पॉइंट क्या रहना चाहिए। हम अपने प्राइस का मूवमेंट इस पर्टिकुलर लेवल पे ऑब्जर्व करेंगे। अगर इस पर्टिकुलर लेवल को कंफर्टेबली Bank Nifty तोड़ देता है तो हमें पता है हमारे swing trade में हमारा जो प्रॉफिट बुकिंग अगला लेवल है वो कहाँ होना चाहिए, वो हम देख चुके हैं। वो हमारा होना चाहिए लगभग लगभग डेली ग्राफ के हिसाब से लगभग लगभग 34,500 की रेंज में, ओह सॉरी 34,250 की रेंज में। एंड फॉर intraday अगर Bank Nifty कल इस लेवल को रिस्पेक्ट करके यहाँ पे हमें बाय के साइंस देता है तो डेफिनेटली हमें एक टाइट स्टॉप लॉस के साथ बाय ट्रेड में एंट्री करना चाहिए with first profit booking level 3700 120 and second profit booking level 37,740। Short side हमें कोई खास हर्डल तो दिखाई दे नहीं रहा, फिर भी डेफिनेटली हमें इस पर्टिकुलर लेवल पे प्राइस के आने के बाद उसका मोमेंटम देखना चाहिए और हमें अपने एक्शंस अकॉर्डिंगली प्लान करने चाहिए। तो आशा करता हूं फ्रेंड्स हमारे आज की इस trading डिस्कशन से कल आपको डेफिनेटली Bank Nifty में intraday या swing trade करने में कुछ ना कुछ मदद मिलने वाली है। अगर आपको इस चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे कंटेंट को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं कल एक नए एनालिसिस के साथ कि निफ्टी और Bank Nifty ने हमारे आज के एनालिसिस के साथ किस तरीके से बिहेव किया और हमें नेक्स्ट डे अपनी trading एक्टिविटी किस तरीके से कैरी करनी चाहिए। तो ठीक है guys, happy trading, bye bye.